वेबसाइट, स्कूल, इंसिट्यूट और कॉलेज की एक अपनी अलग डिजिटल आइडेंटिटी अगर आपके स्कूल, कॉलेज या इंसिट्यूट की कोई भी वेबसाइट नहीं है तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए होने वादा है स्कूल, वेबसाइट से जुड़ी कुछ बाते हैं बहुत पहले मैंने अपने एक दोस्त को बताया था ऑनलाइन स्टडी के बारे में किसी कारण से उसने टाल मटोल करते हुए इन चीजों से मना कर दिया था और उसके कुछी महीनों बाद अचानक लॉगडाउन का प्रोसेस हुआ जिसमें सारी सिक्षा व्यवस्ता लगबग लगबग ठक पड़ गए थी जिससे बहुत सारी परिशानिया हुई स्कूल, कॉलेज, इंसिटूशन आपको पता ही है बद हो गई थी इसमें चली तो एक क्रांती की तरीके से जिन जिन लोगों ने ऑनलाइन पढ़ाया, ऑनलाइन टेस्ट लिये, ऑनलाइन फीज कलेक्ट किये या ऑनलाइन ट्लासेज ली उनका लगबग एक साल के बाद वही बंदा मेरे पास आया और इनी चीजों पर काम करने के लिए उसमें मेरे से बात की, हम लोग मिल करके इस पर काम किये, आज उसका अपना खुद का एक डिजिटल इंसिटूट है, जिसमें वो ऑनलाइन क्लासेज लेता है, ऑनलाइन पढ़ाता बस oh 26 बच्चे आ जाते हैं जो come subscription के साथ पढ़ाई करते हैं हम बात करेंगे आगे चल की कुछ से ही चीजों पर जैसे अ उनलाइन पोर्टल होने के फाइदे क्या है ओनलाइन पोर्टर होने के जो फायदा है जैसे आप आपके क्लास में या इंसिट्यूट में जो भी बच्चा है उसका डेटा कौन सा बच्चा किते टाइम तक कब आया कब नहीं आया किस दीन में आया था आगे आने वाली कौन सी छुप्टी कब है कब नहीं है वो एक आप मे हैं आपके बच्चों को मिलेगा उनके पैरेंट्स तक मिलेगा उनके पैरेंट्स को पता चलेगा कि मेरा बच्चा आज स्कूल आया था नहीं आया था सारे डेटा को एक जगे आप सुरच्छित रख सकते हैं किसी भी डेटा को आसानी से सर्च कर सकते हैं उसके लिए एक अ क्योंकि पेमेंट रिसीविंग का जो दिन होता है वो एक डिसाइड होता है ऐसे क्या होगा सारे पैरेंट्स कभी भी फीज पेमेंट कर सकते हैं और रिसेप्ट ऑनलाइन उनके मोबाइल पे चली जाए इस तरीके के बहुत सारे फीचर जो आपको हमारे ऑनलाइन स्कूल एरपी में मिलते हैं नमशकार दोस्तों मैं गोविन फाउंडर ऑफ ओसियस रिसर्च और डेवलपमेंट लाया हूँ आपके लिए आपके इंसिट्यूट कॉलेज और स्कूल के लिए एक डिजिटल और कंप अधिक जनकारी के लिए नीचे दिये गए नंबर्स पे कॉल करें या लिंक पे क्लिक करें थैंक यू